जबलपुर में NSUI कारिकरताओं ने मध्यप्रदेश आयूर्विज्ञान विश्व विध्याले में जम कर प्रदर्शन किया इवं कुलपती को इग्यापन सौपा गया जिसमें संगठनों ने विश्व विध्याले में आ रहे विबिन समस्याओं के बारे में अवगत कराया जबलपुर में NSUI कारिकरताओं ने मेडिकल यूनिवर्सिटी में प्रदर्शन किया इस जरान कारिकरताओं ने जमकर नारे बासी की संगठन का कहना है कि गोपनी एवं परिक्षा विभाग में चार साल से जादा किसी भी अधिकारी को नहीं होना चाहिए विश्व विध्याले में माकशीट भी गलत प्रिंट होकर मिलती है और विश्व विध्याले में करमचारियों की और भरती होना चाहिए जुस्से की कारिक जल्द हो सके विश्व विध्याले में बहुत फरजी छात्र नीता आते हैं उन पर प्रतिबन लगाना चाहिए अधिकारियों के द्वारा छोड़े गए कर्मचारी जो कि यहां पर सुद्ध दलाली का काम करते हैं मद्द प्रदेश के अलग-अलग कौनों से आने वाले छात्र छात्राओं को पकड़ते हैं रिवेल रिवेलिशन के नाम पर पास करने के नाम पर उनसे 20,000,50,000 यहां तक की एक एक लाक रुपए तक की मांग की जाती है कुछ मुद्ध ऐसे भी हैं जिनको हमने यहां पर सुपे हैं कि जिनका रिवेलिशन उन्होंने एक जनवरी 2019 को भरा ता लेकिन आज एक साल एक महीने बीच जाने के बाद भी उनका रिजल्ट नहीं निकाला गया है उसके लिए भी हम लोगों ने ग्यापांस होपा हैं इसके अलावा विश्विद्दाले में यहां के कुल सचिप की उपर भरश्टा चार का यह आरूप है आई क10 कारेकर्त कुछ आये हैं है दुशेथे नहीं जिमांड्स एंट आए मैंड्स को मैंने ले लिया है 4 पाउच ईमांड्स ह Од है कि यहां आधिकारी लिए कि आए काम ठीक से कायफ्याम ठीक से नहीं कर रहे हैं दूसरा है कि रिजर्ट्स टाइम से नहीं आ रहे हैं। और तीसरा है कि कुछ जो आउट्सोर्ज करमचारी जो हैं यहां पर वो यहां के बाद बाहर निकालते हैं, उपको खटाना उचित होगा। तो कुछ अगर एक्स्टा कुछ से कारे करता हैं, कुछ एक्स्टा अगर कोई यहां वरकर्स होंगे, जो इनका एक्टियल जरूत यहां नहीं है, तो उनक खटानी कारे कवाई की जाएगी, और भी कुछ एक दो पॉइंट्स होना है, टेक्निकल्स बताये हैं, उसके बारे में